Instagram Reels में एक न्यू फीचर ऐड किया गया है जिसकी हेल्प से अदर पर्सन की भी हेल्प होगी एंड आपकी भी हेल्प होगी एंड उससे आपका भी टाइम बच जाएगा। एंड यहाँ पर गाइज आपको मैं बता देता हूँ ये फीचर आपको कहाँ पर कैसे दिखेगा और कैसे आपको इसका यूज़ करना है। बेसिकली जो यूज़ है मैं प्रैक्टिकली आपको दिखा दूंगा। गाइज यहाँ पर देखो आपको करना क्या है, यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के लिए एक रील शूट करता हूँ। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर देखो मैं आपके सामने एक रील ऐसे शूट करता हूँ। अभी ये जैसे ही मैं ऐसे रील्स पोस्ट करूँगा तो इसमें वो फीचर वर्क नहीं करेगा। चलो मैं आपको फीचर दिखा देता हूँ। पहले तो आपको एडवांस सेटिंग में जाना है, then यहाँ पर आपको एक न्यू फीचर देखने को मिलेगा, templates, let others use as template. आप अदर पर्सन को एक अनुमति दे सकते हो कि वो भी इस template का यूज़ करे जो आपने यूज़ किया है। अभी देखो ये वर्क नहीं कर रहा है, template डिसेबल आ रहा है लिखा हुआ। वर्क कैसे करेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर अभी लिखा है this option is disable because your reel doesn't meet template requirement. समझ गए? अभी मैंने डायरेक्टली इसको पोस्ट किया है, वीडियो को मैंने template का यूज़ नहीं किया है, तो ये वर्क कैसे करेगी सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। ये तो आपको पता चल गया किस फीचर के बारे में मैं बात करने वाला हूँ। ये न्यू फीचर है let other use a template. Okay, यहाँ पर मैं बैक करता हूँ। अभी यहाँ पर देखना गाइज, यहाँ पर जैसे ही मैंने बैक किया then मैं स्टार्ट ओवर कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप जैसे ही इस तरह से साइड में करते हो ना स्लाइड, तो यहाँ पर आता है template. Template आपको यूज template करना है। अब जैसे ही आप template पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको अपनी कुछ पिक्चर्स ऐड करना होता है जो template बनानी होती है। फॉर एग्जांपल मैं कोई भी ऐड कर देता हूँ, दो से चार यहाँ पर मैंने इस तरह से ऐड कर दिया। अब गाइज आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, then आपको नेक्स्ट कर देना है, then again आपको नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पर गाइज आपको एडवांस सेटिंग में आना है। अब यहाँ पर देखो let others use as template, ये ऑटोमेटिकली अनेबल हो गया है। बट यहाँ पर मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा प्रैक्टिकली ताकि आप अच्छे से समझ पाओ। अभी मैं इसको डिसेबल कर रहा हूँ आपके सामने, मैंने इसको डिसेबल कर दिया। Then मैं इसको रील्स को कर देता हूँ पोस्ट। अभी मैं एक रील्स और पोस्ट करूँगा template का यूज़ करके। यहाँ पर मैं चलो कोई भी एक और template use कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं एक और कर रहा हूँ एंड यहाँ पर दो से चार पिक्चर्स फिर से ऐड कर देता हूँ। ठीक इस तरह से मैं थोड़ा सा प्रैक्टिकली करता हूँ ना, ताकि आपकी समझ में अच्छे से आ जाए बेसिकली इस फीचर का क्या हमें बेनिफिट मिलने वाला है। अब ऐसे तो काफ़ी आपको बता देंगे लोग कि ये फीचर न्यू है, ये है, वो है। जब तक कोई भी फीचर हमारी समझ में ना आए तब तक उसका आप यूज़ नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर प्रैक्टिकली Technical Saif आपको एक्सप्लेन करता है ताकि आपकी समझ में अच्छे से आ जाए। अब यहाँ पर मैंने इस बार इसको डिसेबल नहीं करूँगा, इसको इससे अनेबल रख के मैं अपलोड कर दूंगा। यहाँ पर मैंने दो template का यूज़ करके रील्स पोस्ट किया है। एक में मैंने template को डिसेबल किया है, जो न्यू फीचर है उसको डिसेबल किया है लेट वाला, एंड एक में मैंने अनेबल कर दिया है। तो समझ में तो आपके यहाँ तक आ गया। अब यहाँ पर इसका आप बेनिफिट देखना, लाइक मैंने जो फर्स्ट वाला रील्स पोस्ट किया है उसमें मैंने template का जो अंदर न्यू फीचर आया है उसको मैंने डिसेबल किया है, ठीक। अब मैं जैसे ही यहाँ पर रील्स सेक्शन में आता हूँ, रील्स सेक्शन में आ जाता हूँ, आपके समझ में अच्छे से आ जाएगा। मैं फर्स्ट वाले पे क्लिक किया, इसमें यहाँ पर मुझे एक फीचर शो नहीं हो रहा है बिकॉज मैंने इसमें template को डिसेबल किया है, मैंने किसी को अनुमति नहीं दी कि अदर पर्सन इसका यूज़ करे। एंड यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करके मैनेज में जाता हूँ, यहाँ पर भी एक फीचर आने वाला है वो भी शो नहीं कर रहा है, तो आपके समझ में नहीं आया, अब आ जाएगा। देखो मैं अब इसमें मैंने template को जो न्यू फीचर है लेट वाला उसको अनेबल किया है, तो इसमें यहाँ पर लिखा आएगा यूज़ template, मतलब ये रील सेक्शन में सबको शो होगा। जो पर्सन चाहे इस पे यूज़ एज template पर क्लिक करके इसका यूज़ करके वो भी आपके जैसी template वाली रील्स बना सकते हैं। मतलब अगर आप अनेबल करके पोस्ट करोगे तो यहाँ पर लिखा आएगा यूज़ template, और अगर आप डिसेबल करके अपलोड करोगे रील्स को उस फीचर को तो यहाँ पर template use का ऑप्शन नहीं आएगा। यहाँ तक समझ में आया। अब यहाँ पर उस फीचर की हेल्प से आपको एक फीचर और देखने को मिलेगा जिसकी हेल्प से आप इसी template पर अदर फोटो ऐड करके पोस्ट कर सकते हो। आपको थ्री डॉट में जाना है, यहाँ पर आपको यूज एज template ऐसे लिखा आ रहा है ना, तो इसका भी अब आप यूज कर सकते हो। देखो यूज एज template पर आपको क्लिक करना है। अब इसी template पर आप अपने अदर फोटो ऐड कर सकते हो एंड पोस्ट कर सकते हो। सारा खेल आपके समझ में आ गया होगा। इस तरह से आप इसका यूज करके फायदा उठा सकते हो एंड दूसरों को भी अनुमति दे सकते हो, मतलब उनको भी परमिशन दे सकते हो कि आप भी इसका यूज़ कर लो, आप भी ऐसी रील्स बना लो। आपको ऐसी template फाइंड करने में अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, यूज़ template करो इस तरह से। तो बेसिकली आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा बिकॉज मैंने प्रैक्टिकली आपको करके दिखाया। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो को एक प्यारी सी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।